हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं आप सबके साथ में शेयर करने वाली हूँ dry Sevaiyan की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और बहुत ही ईजिली बन करके रेडी भी हो जाती है। दूध वाली सेवैयाँ तो आपने बहुत बार बना करके खाई होगी, एक बार आप dry Sevaiyan बना करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी और बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। और एक बार बन जाती है तो ये हफ्तों जो है चलती है। आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं स्टोर करके और काफ़ी मतलब कि ये लंबे समय तक चलती है, बिगड़ती नहीं है जल्दी और बहुत ही टेस्टी लगती है। एकदम खिली खिली सेवैयाँ हमारी बन करके रेडी हुई है। हेलो दोस्तों, मैं हूं Mamta, evergreen foods with Mamta में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करती हूं। चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक नॉर्मल चाय का कप है ये, इसमें मैंने दूध लिया है, एक कप मैंने यहाँ पर दूध लिया है और दूध को थोड़ा टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है। मिल्क पाउडर ऑप्शनल है दोस्तों, अगर आपके पास हो तो आप डालिए, वरना आप दूध सिर्फ इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपके पास जो है मिल्क पाउडर नहीं है तो आप मलाई वाला दूध भी यहाँ पर डाल सकते हैं। बस दूध का टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पर मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। इससे जो है थोड़ा मावा का भी टेस्ट आएगा सेवई में हमारे, तो इसीलिए मैं यहाँ पर इसे डाल रही हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर एक छोटा पैकेट लिया था मिल्क पाउडर, तीन से चार चम्मच के करीब इसमें रहता है और मैं सारा ही इसमें डाल करके मिक्स कर दे रही हूँ। ये गुनगुना दूध है दोस्तों थोड़ा, तो ये यहाँ पर हम ले ले रहे हैं। अब लेते हैं अपनी सेवैयाँ। यहाँ पर मैंने थोड़े जो वो रोस्टेड वाली आती है सेवई, वो थोड़ी सी सिकी हुई, बस वही सिकी हुई सेवई यहाँ पर मैंने ली है, एकदम बारीक वाली। आप चाहे तो जो पूरी वाइट वाली आती है उसे भी यहाँ पर ले सकते हैं। और बारीक वाली सेवई से अगर आप बनाएंगे तो ये आपकी बहुत ही टेस्टी सेवई बन कर के रेडी होगी। ये लगभग डेढ़ सौ ग्राम के लगभग मैंने यहाँ पर सेवई ली है। और एक पैन लेंगे, इसमें मैंने दो चम्मच जो है घी डाला है और घी आप अपने अकॉर्डिंग जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं दोस्तों। और इसमें हम जो है हाथों से थोड़ा सा क्रश करके जो हमारी सेवई है उसे हम इसमें डाल देंगे। इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गोल्डन सुनहरा रंग जब तक ना आ जाए इसमें तब तक हमें इसे स्लो आंच पे फ्राई कर लेना है। आप चाहे तो इसे वापस से जो है कलछुल से थोड़ा सा ऐसा क्रश करके फोड़ के तब आप इसे तोड़ तोड़ के इसे आप सेकिए, तब ज़्यादा इजी पड़ेगा आपको इसे फ्राई करने में। देखिए इस तरीके से दबा करके अगर आप करेंगे तो काफ़ी ये जल्दी तीन से चार मिनट लगते हैं और ये काफ़ी अच्छे तरीके से सेक जाते हैं। और इसे आप हाई फ्लेम में मत सेकिएगा वरना ये जल जाएंगे। आप इसे स्लो, स्लो मीडियम आंच पे ही रख करके इसे आप फ्राई करिएगा। देखिए काफ़ी अच्छा कलर आ गया है इसका और सारी ही जो सेवैयाँ हैं वो तैयार हैं। अब इसे हम अच्छे से और थोड़ा सा फ्राई कर ले कर लेते हैं दोस्तों। और जितना आप अच्छे से इसको फ्राई करेंगे उतना ही अच्छा इसका कलर आएगा और देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। बहुत ही इजी रेसिपी है दोस्तों। अब मैंने जो यहाँ पर दूध लिया था उसे हम यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। ये सब जो है इसे बनाते टाइम एकदम स्लो आंच ही आप रखिएगा, वरना दूध जो है वो जलने लगेगा नीचे से।
हमें यहाँ पर मिल्क इसलिए ऐड हम करते हैं कि इससे जो है इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आएगा और जो है हमारी जो सेवइयाँ हैं वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी। आप यहाँ पर दूध की जगह पे आप पानी भी यहाँ पर डाल सकते हैं और पर दूध से थोड़ा ज़्यादा अच्छा टेस्ट लगता है, इसलिए हम यहाँ पर दूध ऐड करते हैं। देखिए दूध जो है तीन से चार मिनट के लिए हमें ऐसे इसे मिक्स करना पड़ेगा। मिक्स करके इसे हमें दूध को सुखवा लेना है। जब दूध सारा जो है सेवई जब सोख कर लेगी तब हम इसे जो है यहाँ पर चीनी ऐड करेंगे। देखिए यहाँ पर दूध काफ़ी हद तक जो है सूख गए हैं, बस थोड़ा ही अब बाकी है और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। काफ़ी अच्छी रेसिपी है दोस्तों, एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। अब जिस कप से आपने दूध लिया था उसी कप से आप एक कप चीनी ले लीजिए, नहीं तो फिर आप चम्मच से जो है छः चम्मच के करीब यहाँ पर मैंने चीनी डाला है। डेढ़ सौ ग्राम के लगभग यहाँ पर मैंने सेवइयाँ ली थी, तो उसमें मैंने छः चम्मच करीब भर के जो है चीनी डाली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं मीठा। और देखिए यहाँ पर मैंने चार चम्मच पहले डाला था और दो चम्मच मैं बाद में और डाल रही हूँ। और कटोरी से बोलें तो आधी छोटी कटोरी मैंने यहाँ पर चीनी ली थी और उसे मैंने सारा यहाँ पर डाल दिया है। अब इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अच्छे से इसे मिक्स करने के बाद ढक करके तीन से चार मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे जब तक कि चीनी जो है वो मेल्ट ना हो जाए। अब इसे हम यहाँ पर छोड़ दे रहे हैं। देखिए तीन से चार मिनट हो गए हैं और चीनी जो है वो आधी गली है, अभी आधी बाकी है इसमें, इसलिए अभी थोड़ी देर के लिए हम इसे दो से तीन मिनट के लिए और इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। तीन से चार मिनट हो गए हैं दोस्तों। अभी देखिए हमारा एकदम जो चीनी है वो गल गया है। यहाँ पर मैंने तीन से चार इलायची लिया है और इसे कूट करके डाल दिया है, बस फोड़ करके। आप चाहे तो यहाँ पर इलायची पाउडर भी यूज कर सकते हैं, पर मैंने ऐसे ही डाला है। और कुछ ड्राई फ्रूट्स थे, उसे मैंने फ्राई पैन में एक चम्मच घी डाल करके फ्राई कर लिया था, अलग से फ्राई करके रखा हुआ था, तो मैं यहाँ पर इसमें डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो इसी पैन में जब हम घी डालते हैं तो आप ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करके निकाल लीजिएगा, फिर उसमें आप अपनी सेवैयाँ को फ्राई कर लीजिएगा। मेरे पास यहाँ पर अलग से रखा हुआ था फ्राई किया हुआ, तो मैंने यहाँ पर इसमें भी यूज कर लिया है। अब देखिए मैं इसमें डाल दे रही हूँ और काफ़ी अच्छा लगता है घी में जब सेका हुआ ड्राई फ्रूट्स रहता है। आप ऐसे भी ऊपर से डाल सकते हैं बिना सेकी हुई। अब हाथों से थोड़ा चेक कर लेंगे कि ये सॉफ्ट हुए हैं कि नहीं। अगर नहीं सॉफ्ट हुए हैं तो इसमें मैं यहाँ पर आधा कप दूध और डाल रही हूँ। यहाँ पर हम पानी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास दूध हो तो दूध ज़्यादा बेटर रहेगा। अब इसमें डाल करके इसे हम वापस से ढक करके तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। तीन से चार मिनट के बाद देखिए हमारी एकदम खिली खिली सेवइयाँ, एकदम सॉफ्ट सेवई है और एकदम खिली खिली बन करके रेडी हुई है। ये जैसे ठंडी होगी वैसे ही एकदम खिल जाएंगी और बहुत ही टेस्टी लगती है दोस्तों ये खाने में। और आप इसे बना करके हफ्तों जो है इसे खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होती है। बहुत ही अच्छी रेसिपी है। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.